Hey guys, welcome to this session. इसमें इस सेशन में हम बात करने वाले हैं editorial पे थोड़ी सी। ये आज का editorial है राज्यपाल और राज्य विधानमंडल से रिलेटेड। आजकल आप न्यूज़पेपर में बहुत देख रहे होंगे राज्यपाल का और सरकार का जो झगड़ा है वो चल रहा है खूब, केरल वगैरह के मुद्दे पे भी, और दिल्ली का भी आप लोग सुनते ही रहते होंगे, जो दिल्ली की निर्वाचित सरकार है और वहाँ के लेफ्टिनेंट जनरल या उपराज्यपाल, उनमें आपस में किसी भी मुद्दे को लेकर बहसें चलती रहती हैं। तो जो राज्यपाल का पद है हमारी राजनीतिक व्यवस्था में बहुत इम्पोर्टेंस रखता है। और राज्यपाल को ये माना जाता है कि ये केंद्र और राज्यों के बीच एक सेतु का काम करता है। हालांकि आरोप लगते रहते हैं कि राज्यपाल जो है वो केंद्र का एजेंट है, लेकिन ये एक सेतु का काम करता है केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के बीच। इसे सहकारी शासन के प्रमुख अंगों में से एक माना जाता है, जिस पर हमारा लोकतंत्र गर्व करता है। लेकिन काफ़ी लंबे समय से बहुत जो अलग-अलग राज्य हैं उनके राज्यपालों की जो कार्य कार्यालय है, राज्यपाल है, उनकी भूमिका, शक्ति और विशेषाधिकार पर राजनीतिक, संवैधानिक और विधिक क्षेत्र में गर्मा-गर्म बहसें होती रही हैं, ऐसा चलता रहता है। अभी जो है राज्यपाल राज्य संघर्ष में एक वृद्धि नजर आ रही है। नौकरशाहों की नियुक्ति को लेकर दिल्ली सरकार और दिल्ली के उपराज्यपाल, जो दिल्ली सरकार है और दिल्ली के उपराज्यपाल हैं, उनके बीच शक्ति संघर्ष चलता रहता है। अभी तमिलनाडु सरकार और तमिलनाडु के राज्यपाल के बीच जो नीट की परीक्षा है, राष्ट्रीय पात्रता सह प्रवेश परीक्षा, उसमें छूट के विधेयक विधेयक पर गतिरोध अभी के हाल का उदाहरण है। सहकारी जो संघवाद है, कोऑपरेटिव फेडरलिज्म, इसकी ओर आगे बढ़ने के लिए अलग-अलग दृष्टिकोण से अलग-अलग पहलुओं पर विचार करते हुए इस विषय पर सूक्ष्मता से विचार करने की जरूरत भी है। अब राज्यपाल का पद जो है भारत में, वो कहाँ से आया, कैसे आया और क्या-क्या इसके काम है। ये स्वतंत्रता से पहले ही जो governor का पद था अट्ठारह सौ अट्ठावन में, जब अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी, उसके बाद जो अट्ठारह सौ अट्ठावन से भारत का शासन था वो कंपनी से लेके क्राउन के पास चला गया था। तो अट्ठारह सौ अट्ठावन में जो गवर्न governor का पद था वो बहुत महत्वपूर्ण होने लग गया था, क्योंकि अब क्या था, भारत जो है ब्रिटिश क्राउन द्वारा शासित होने लग गया था। तो जो governor है एक तरह से भारत और ब्रिटिश शासन के बीच उनका एजेंट बन के रह गया था बीच में, उसको कह सकते हैं। प्रांतीय governor क्राउन के एजेंट होते थे जो governor जनरल की देखरेख में कार्य करते थे। तो प्रांतों में governor होते थे, वो governor जनरल की देखरेख में कार्य करते थे और ये उनके एजेंट होते थे। कुछ इसी तरह से इसकी शुरुआत हुई है। फिर आया भारत सरकार अधिनियम 1935। उसके बाद जो है governor को प्रांत की जो विधायिका है उसकी मंत्रियों की सलाह के अनुसार कार्य करना था। प्रांत की विधायिका से जो मंत्री हैं उनसे सलाह लेगा, फिर governor काम करेगा, लेकिन फिर भी विशेष उत्तरदायित्व और विवेकाधीन शक्ति उसी में निहित रहेगी।
फिर हम स्वतंत्र हुए, उसके बाद क्या हुआ, संविधान सभा में जो राज्यपाल का पद है उस पर व्यापक रूप से बहस चली, जिसने ब्रिटिश काल में उसकी भूमिका को रूपांतरित करते हुए इस पद को बनाए रखने का निर्णय किया। यानी कि ये governor का जो पद है, राज्यपाल का पद बना रहेगा, लेकिन उसकी भूमिका में परिवर्तन किया जाएगा, रूपांतरित किया जाएगा उसको। वर्तमान में जो भारत द्वारा अपनाई गई संसदीय और कैबिनेट शासन प्रणाली है, उसके तहत राज्यपाल को राज्य के संवैधानिक प्रमुख की तरह देखा गया है। जो अभी हमारी संसदीय प्रणाली है, इसमें राज्यपाल को राज्य के प्रमुख यानी कि संवैधानिक प्रमुख के रूप में देखते हैं। ये भी कहा जाता है कि जो केंद्र में राष्ट्रपति की कंडीशन है, वो राज्य में राज्यपाल की कंडीशन है। वो भारत का या देश का संवैधानिक प्रमुख होता है राष्ट्रपति, ये राज्य का संवैधानिक प्रमुख होता है। अब उन अनुच्छेद उन्नीस एक सौ तिरपन जो हमारा भारतीय संविधान है, उसके अनुच्छेद एक सौ तिरपन में ये व्यवस्था की गई है या ये लिखित है कि राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा। किसी भी व्यक्ति को या तो दो या दो से अधिक राज्यों के लिए भी राज्यपाल बनाया जा सकता है, यानी कि नियुक्त किया जा सकता है और राष्ट्रपति इसको नियुक्त करता है। तो आर्टिकल 153 में राज्यपाल के बारे में प्रावधान है, राज्यपाल होगा हर राष्ट्र, हर राज्य के लिए, और एक राज्यपाल या एक व्यक्ति एक या दो या दो से अधिक राज्यों के लिए भी राज्यपाल हो सकता है, ये भी प्रावधान है। अब जो राज्य का राज्यपाल है वो राष्ट्रपति द्वारा अपने हस्ताक्षर और मुद्रा रहित सहित अधिपत्र द्वारा नियुक्त किया जाएगा, यानी कि राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत ये अपने पद धारण करता है और ये दिया गया है आर्टिकल 155 से 156 में। अब आर्टिकल 161 क्या कहता है? राज्यपाल के पास क्षमादान की शक्ति है और कुछ मामले में दंडादेश के निलंबन की भी शक्ति है, परिहार या लघुकरण भी कर सकता है, वो क्षमादान भी दे सकता है राज्यपाल अनुच्छेद 161 के तहत। मामले का जो कोई कुछ मामला है उसमें दंडादेश को निलंबित भी कर सकता है। सर्वोच्च न्यायालय द्वारा स्पष्ट कर दिया गया है कि किसी बंदी को क्षमा करने की राज्यपाल की संप्रभु शक्ति वास्तव में राज्य सरकार के साथ सर्वसम्मति से प्रयोग की जाती है, न कि राज्यपाल द्वारा स्वायत्त रूप से। तो इस शक्ति को सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट कर दिया है कि अगर किसी को क्षमा करना है तो राज्यपाल उसको खुद अकेले क्षमा नहीं कर सकता है, वो राज्य सरकार से सर्वसम्मति से प्रयोग करेगा उसकी शक्ति को। अब जो सरकार है उसकी सलाह राज्य जो प्रमुख है राज्यपाल, उस पर बंधनकारी होती है। अगर सरकार कोई सलाह राज्यपाल को दे तो वो उसको मानने के लिए बाध्य है। अब अनुच्छेद एक में क्या कहा गया है कि कुछ शर्तों के अधीन राज्यपाल को अपने कृत्य यानी कामों का प्रयोग करने में सहायता और सलाह के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी, जिसका प्रधान मुख्यमंत्री होगा। एक सौ तिरपन में राज्यपाल का, राज्यपाल के पद की बात की गई है। एक सौ तिरसठ में उसमें जो कृत्य है राज्यपाल के, उसमें मंत्रिपरिषद की सलाह लेनी होगी और उसका प्रधान मुख्यमंत्री होगा। तो मंत्रिपरिषद उसको सलाह देती है आर्टिकल एक सौ तिरसठ के तहत।
अब राज्यपाल की जो विवेकाधीन शक्तियाँ हैं उसमें क्या शामिल है? मुख्यमंत्री की नियुक्ति। हालाँकि मुख्यमंत्री इसके प्रसाद पर्यंत काम नहीं करता है, वो बहुमत दल का नेता होता है, लेकिन ये नियुक्ति करता है उसकी। जब राज्य विधानसभा किसी भी दल के पास स्पष्ट बहुमत न हो तब अविश्वास प्रस्ताव के समय राज्य में संवैधानिक तंत्र की विफलता के मामले में ये इसकी विवेकाधीन शक्तियाँ हैं, जो तीन सौ छप्पन के तहत राज्य में अगर संवैधानिक तंत्र विफल हो जाए या मानो राष्ट्रपति शासन लग जाए तो उसमें इसकी कुछ शक्तियाँ हैं आर्टिकल 356 के तहत। अनुच्छेद 200 कह रहा है राज्यपाल को विधानसभा द्वारा पारित किसी विधेयक की अनुमति देने, अनुमति रोकने अथवा उसे राष्ट्रपति के विचार के लिए आरक्षित रखने की शक्ति सौंपता है। तो अनुच्छेद 200 कोई विधेयक पारित हुआ अगर विधानसभा में तो उसको राज्यपाल अनुमति भी अनुमति भी दे सकता है, अनुमति रोक भी सकता है या राष्ट्रपति के विचार के लिए उसको सुरक्षित आरक्षित रख सकता है। ये आर्टिकल 200 के तहत। 361 में कहा गया है किसी राज्य का राज्यपाल अपने पद की शक्तियों के प्रयोग और कर्तव्यों के पालन के लिए या उन शक्तियों का प्रयोग और कर्तव्यों का पालन करते हुए अपने द्वारा किए गए या किए जाने के लिए तात्पर्तित किसी कार्य के लिए किसी न्यायालय के प्रति उत्तरदायी नहीं होगा। तो कोई भी कोई काम ऐसा करता है या करने वाला है उसके लिए अनुच्छेद तीन सौ इकसठ के तहत जो राज्यपाल है वो न्यायालय के प्रति उत्तरदायी नहीं होता है। यानी कि तीन सौ इकसठ में उसे न्यायालय में उसे छूट मिली है। दो सौ में जो है वो अपने जो विधेयक की अनुमति है उसको रोक सकता है, दे सकता है, राष्ट्रपति के विचार के लिए भेज सकता है। अब भारत में राज्यपाल के पद से संबंधित प्रमुख मुद्दे आते रहते हैं। संबद्धता आधारित नियुक्ति, केंद्र के प्रतिनिधि से लेकर केंद्र के एजेंट तक, यानी कि इस पे ये मुद्दे उठते रहते हैं राज्यपाल के पद से। बहुत से मामलों में सत्ताधारी दल ने से जुड़े राजनेताओं और पूर्व नौकरशाहों को राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया है। कई केस ऐसे ऐसे देखे होंगे, कोई सत्ताधारी दल से जुड़ा हुआ व्यक्ति हो उसको राज्यपाल बना देते हैं, कोई पूर्व नौकरशाह हो जैसे जज वगैरह या IAS ऑफिसर वगैरह उसको राज्यपाल बना दिया जाता है। यानी तो लोग इस पर इल्ज़ाम लगाते रहते हैं कि सरकार ने किसी फैसले किसी वजह से उसका ये इनाम दिया है। जैसे कई बार किसी जज पे, रिटायर्ड जज पे इल्ज़ाम लग जाता है कि इस जज ने उस सरकार के लिए फैसला दिया था तो उसने उसको राज्यसभा का सदस्य बना दिया, राज्यपाल बना दिया। इस पद की निष्पक्षता और गैर पक्षपात के बारे में सवाल उठते रहते हैं कि इस पद पद का जो है यानी कि राज्यपाल के पद का निष्पक्षता के रूप में उपयोग नहीं होता है, पक्षपात होता है। इसके साथ ही राज्यपाल की जो नियुक्ति है उससे पहले मुख्यमंत्री से परामर्श करने की परंपरा का भी प्राय अनदेखी होती रहती है। मुख्यमंत्री से कोई परामर्श नहीं होता है, सीधे केंद्र उसको नियुक्त कर देता है। अब केंद्र का प्रतिनिधि तो माना गया, लेकिन अब इसको एजेंट बोलने लग गए। वर्तमान दौर में आलोचक राज्यपाल को केंद्र के एजेंट के रूप में देखते हैं, केंद्र का एजेंट है एक तरह से, उसके लिए काम कर रहा है।
2001 में राष्ट्रीय संविधान कार्यकरण समीक्षा आयोग ये ने मान लिया था कि राज्यपाल अपनी नियुक्ति के लिए और पद पर बने रहने के लिए केंद्र पर निर्भर है। इस परिदृश्य में यह भी आशंका बनी रहती है कि वह केंद्रीय मंत्रिपरिषद द्वारा किए गए निर्देशों का पालन करता है। तो अधिकतर चांसेस लोगों को ऐसे लगते हैं, उनकी जो आलोचना होती है राज्यपाल पद की वो इसीलिए होती है कि वो केंद्र का एजेंट है और उसके मंत्रिपरिषद के द्वारा जो निर्देश दिए जाते हैं उन्हीं का पालन करता है। यह बात संवैधानिक रूप से निर्दिष्ट एक निरपेक्ष तथा या तटस्थ पद के विरुद्ध है और इसके परिणाम स्वरूप पक्षपात एक पूर्वाग्रह की स्थिति बनती है। तो एक निरपेक्ष या तटस्थ पद होना चाहिए था राज्यपाल का, लेकिन ये उसके विरुद्ध है। विवेकाधीन शक्तियों का दुरुपयोग, ये वाले भी इल्जाम लगते रहते हैं। कई दृष्टांतों में राज्यपाल की जो विवेकाधीन शक्तियां हैं उनका दुरुपयोग किया गया है। उदाहरण के लिए आलोचकों द्वारा आरोप लगाया गया है कि किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन के लिए राज्यपाल की अनुशंसा सदैव वस्तु स्थिति पर आधारित नहीं होती, बल्कि राजनीतिक सनक या कल्पना पर आधारित होती है। जो कोई राज्य में राष्ट्रपति शासन लगता है तो वो राज्यपाल उसकी अनुशंसा करता है, सिफारिश करता है। मान लो किसी एक्स राज्य का, मान लो किसी भी राज्य का राज्यपाल है और वो अपने यहाँ राष्ट्रपति शासन लगवाना चाहता है केंद्र सरकार से, तो उसकी जो अनुशंसा करेगा वो वो ऑब्जेक्टिव मटेरियल पर आधारित नहीं होती, राजनीतिक सनक या कल्पना पर आधारित होती है। यानी कि कहीं भी उसको वो राष्ट्रपति शासन लगवा देता है, इसका भी दुरुपयोग होता है, ये भी इल्ज़ाम इस पर लगते हैं। राज्यपालों को हटाने के लिए कोई लिखित प्रावधान या प्रक्रिया के अभाव में कई बार राज्यपालों को मनमाने ढंग से हटाने के भी उदाहरण सामने आते हैं। तो राज्य को, राज्यपाल को हटाने के लिए ऐसा कोई प्रावधान नहीं है। जैसे मान लो आ, सुप्रीम कोर्ट के जज को हटाने के लिए है, राष्ट्रपति को हटाने के लिए है, किसी और को हटाने के लिए है, वैसा राज्यपाल को हटाने के लिए कोई भी प्रक्रिया नहीं है। तो अब मनमाने ढंग से इसको हटाया जाता है या हटा सकते हैं, ये भी उदाहरण ऐसे आते रहते हैं। संवैधानिक और सांविधिक भूमिका के बीच स्पष्ट अंतर का अभाव है। जो मंत्रिपरिषद है उसकी सलाह पर कार्य करने के संवैधानिक अधिदेश को चांसलर के रूप में कार्य करने के सांविधिक प्राधिकार से स्पष्ट रूप से अलग नहीं किया गया, जिसके परिणामस्वरूप राज्यपाल और राज्य सरकारों के बीच संघर्ष की स्थिति बनी रहती है। जो मंत्रिपरिषद की सलाह है वो कहाँ तक लेगा, क्या संविधान संवैधानिक अधिदेश होंगे, उसमें कोई भी स्पष्ट रूप से नहीं बताया गया है। इसी वजह से दिल्ली में और दिल्ली की जो चुनी हुई सरकार है उसमें और उपराज्यपाल में तनातनी रहती है। उदाहरण के लिए अभी हाल ही में केरल राज्य सरकार द्वारा सरकार के नामांकन को दरकिनार कर, राज्यपाल द्वारा सरकार के नामांकन को दरकिनार कर एक विश्वविद्यालय में कुलपति की नियुक्ति कर दी थी। यानी कि जो राज्यपाल होता है वो राज्य की यूनिवर्सिटीज है उनका कुलाधिपति होता है, कुलपतियों का कुलपति। तो जो वहाँ की केरल सरकार है, केरल का राज्यपाल है, जो केरल का राज्यपाल है, वहाँ सरकार के नाम नामांकन को दरकिनार कर दिया और विश्वविद्यालय में कुलपति की नियुक्ति हो गई।
इस वजह से इनमें झगड़ा हुआ। संविधान में मुख्यमंत्री की नियुक्ति करने या विधानसभा भंग करने के मामले में राज्यपाल की शक्तियों के प्रयोग के संबंध में कोई दिशा निर्देश नहीं है। कोई दिशा निर्देश नहीं दिए गए हैं। मुख्यमंत्री की नियुक्ति कैसे होगी, विधानसभा भंग करने के मामले में वो उसकी कोई दिशा निर्देश नहीं है वहाँ पर भी। इसके अलावा इस बात की भी कोई सीमा निर्धारित नहीं की गई है कि राज्यपाल किसी विधेयक पर सहमति को कितने समय तक रोक सकता है। अपनी सहमति को रोकने के लिए कोई तिथि, कोई डेट, कोई टाइम निर्धारित नहीं किया गया है। उससे नतीजा क्या निकलता है? राज्यपाल और संबंधित राज्य सरकारों के बीच संघर्ष उत्पन्न होने की संभावना बनी रहती है। अगर वो खुश नहीं होगा या किसी चीज़ को वो चाहता है बदला लेना, तो वो उनके जो विधेयक हैं उनको रोक के रख सकता है अनलिमिटेड टाइम। अब जो प्रस्तावित सुधार हैं, बहुत सारे आयोग गठित किए गए थे और उन्होंने कुछ सुधार प्रस्तावित किए थे। पुंछी आयोग, याद, नाम याद रखना, सवाल पर बनने के चांसेज हैं। राष्ट्रपति के लिए निर्धारित महाभियोग प्रक्रिया को राज्यपालों पर भी महाभियोग चलाने के लिए अनुरूप बना जा सकता है, इसने कहा था। पुंछी आयोग ने कहा था कि जो राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया है वही राज्यपालों पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया के रूप में अपनाया जाए। अब जो राज्यपाल है वो विश्वविद्यालयों का कुलाधिपति होता है, उसके रूप में अन्य वैधानिक पदों पर कार्य करने की परंपरा को समाप्त कर देना चाहिए। जो विश्वविद्यालयों का कुलाधिपति होता है उसके उस रूप में भी, और बाकी जो वैधानिक पद है उसके कार्य करने की परंपरा को समाप्त कर दो, ताकि क्यों, क्योंकि यह उसके पद के लिए विवादों और सार्वजनिक आलोचना के द्वार खोलता है। फिर आता है द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग। ये अंतर्राज्यीय परिषद यानी इंटर स्टेट काउंसिल को दिशा निर्देश तैयार करना चाहिए कि राज्यपालों को विवेकाधीन शक्ति का प्रयोग किस प्रकार करना है, ये इसने अपनी संतुष्टि दी थी। राजमन्नार समिति क्या कहती है? राजमन्नार समिति इस बात पर बल दिया कि राज्य के राज्यपाल को स्वयं को केंद्र के एजेंट के रूप में नहीं देखना चाहिए, बल्कि राज्य के संवैधानिक प्रमुख के रूप में अपनी भूमिका का निर्वहन करना चाहिए। तो इसी एवज में लोग बोलते हैं कि एक ऐसे व्यक्ति का चयन हो राज्यपाल के पद पर जो किसी राजनीतिक विचारधारा से प्रभावित ना हो। किसी राजनीतिक विचारधारा से प्रभावित होगा तो वो उसके पक्ष में काम कर सकता है। सरकार या आयोग ने रिपोर्ट दी थी कि अनुच्छेद 356 का उपयोग केवल अत्यंत दुर्लभ मामलों में किया जाना चाहिए, जब किसी राज्य के भीतर संवैधानिक तंत्र के विघटन को रोकना संभव हो। यानी कि जो आपातकाल है या राष्ट्रपति शासन है वो बहुत दुर्लभ तरीकों में किया जाना चाहिए, दुर्लभ मामलों में किया जाना चाहिए। फिर आता वेंकट चेलैया आयोग। इसने राज्यपालों के लिए सामान्य रूप से पाँच वर्ष का कार्यकाल पूरा करने की अनुमति देने की सिफारिश की है। मतलब यह वेंकट चेलैया आयोग ने कहा था एक बार राज्यपाल अगर बन जाए तो उसको पाँच साल का टाइम पूरा करने दो। केंद्र सरकार को उसका कार्यकाल समाप्त होने से पूर्व उसे हटाने के संबंध में मुख्यमंत्री से परामर्श करना चाहिए। अगर केंद्र सरकार राज्यपाल को हटाना चाहे पाँच साल से पहले तो मुख्यमंत्री से परामर्श करे फिर हटाए। तो ये वेंकट चेलैया आयोग ने सिफारिश की थी।
नियुक्ति प्रक्रिया पर पुनर्विचार कर सकते हैं हम आगे के लिए। राज्यपाल की जो नियुक्ति प्रक्रिया है उसके लिए एक समिति का गठन करना चाहिए। उस समिति में प्रधानमंत्री हो, गृह मंत्री हो, लोकसभा अध्यक्ष हो और संबंधित राज्य के मुख्यमंत्री शामिल हो। तो इस समिति के द्वारा हम इसकी नियुक्ति कर सकते हैं। तटस्थ तटस्थ संवैधानिक रूप अपना अपनाया जा सकता है। राज्यपाल को एक स्वतंत्र गैर पक्षपाती व्यक्ति होना चाहिए। वह राज्य के हितों को ध्यान में रखे और निश्चित सुनिश्चित करे कि राज्य और केंद्र के बीच की कड़ी सुचारू रूप से बनी रहे। तो गैर पक्षपाती व्यक्ति हो, स्वतंत्र हो, तब जाके ये काम सही कर सकता है। ये इसका सॉल्यूशन हो सकता है। एक आचार संहिता तैयार की जाए, कोड ऑफ कंडक्ट, जो राज्यपाल के विवेक और संवैधानिक अधिदेशों को निर्देशित करे कि कितना विवेक से काम ले सकता है, क्या संवैधानिक अधिदेश है, उसके लिए कुछ मानदंडों और सिद्धांतों को परिभाषित करें। जो राज्यपाल का विवेक है एक ऐसा विकल्प होना चाहिए जो तर्क द्वारा निर्धारित हो, सद्भाव से संचालित हो और तर्क सतर्कता से संयमित हो। तो ये सारे सॉल्यूशन हो हो सकते हैं आगे के लिए। अब इसमें अगर फ्यूचर में आने वाले एग्जाम्स में जो मेंस का क्वेश्चन बन सकता है वो कैसे बन सकते हैं, इसकी एक प्रैक्टिस कर लेना। इस कुछ इस तरह से इस पर क्वेश्चन बन सकता है। क्या आप इस बात से सहमत हैं कि राज्यपाल का संवैधानिक पद केंद्र के एजेंट के रूप में अधिक झुक गया है? जो राज्यपाल का संवैधानिक पद है वो केंद्र के एजेंट के रूप में अधिक झुक गया है, क्या आप भी ऐसा मानते हैं? राज्यपाल और राज्य विधायिका के बीच संघर्ष एवं संघर्षण के प्रमुख बिंदुओं की चर्चा भी करें। पहले इसमें राज्यपाल के पद के बारे में बता सकते हैं, फिर उससे सिद्ध कर सकते हैं आपके हिसाब से क्या वो केंद्र के एजेंट है। फिर जो राज्य और राज्य राज्यपाल और राज्य विधायक के बीच संघर्ष चल रहा है, जैसे केरल और तमिलनाडु का एग्जाम्पल दे सकते हैं, दिल्ली सरकार का एग्जाम्पल भी इसमें दे सकते हैं। तो ये प्रमुख बिंदु इसमें आ जाएंगे। अब आते हैं पिछले साल या लास्ट ईयर के पूछे गए क्वेश्चन पे, जो राज्यपाल से रिलेटेड क्वेश्चन प्री में पूछे गए हैं। तो ये पूछा गया 2014 में, किसी राज्य के राज्यपाल को निम्नलिखित में से कौन सी विवेकाधीन शक्तियाँ दी जाती हैं? राष्ट्रपति शासन लगाने के लिए भारत के राष्ट्रपति को एक रिपोर्ट भेजना, ये उसके पास शक्ति है। मंत्रियों की नियुक्ति करना, ये शक्ति नहीं है। राज्य विधानमंडल द्वारा पारित कुल विधेयक कुछ विधेयकों को भारत के राष्ट्रपति के विचार हेतु सुरक्षित रखना, ये ये शक्ति है। राज्य सरकार के कामकाज के संचालन के लिए नियम बनाना, ये शक्ति नहीं है। यानी वन और थर्ड, फर्स्ट और थर्ड वाली शक्तियाँ उसके पास हैं, तो फर्स्ट और थर्ड का मतलब हो जाएगा आंसर बी। राज्यपाल के पास जो शक्तियां हैं वो है, एक तो राष्ट्रपति शासन लगाने के लिए भारत के राष्ट्रपति को रिपोर्ट भेजता है, राज्य विधानमंडल द्वारा पारित कुछ विधेयक हैं उनको राष्ट्रपति के विचार के लिए सुरक्षित रखता है। दोनों सही हैं, आंसर इसका बी हो जाएगा।
अब राज्यपाल से रिलेटेड जो मेंस में क्वेश्चन पूछे गए हैं वो 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है और ये 2022 में। तो 2018 में एक सवाल पूछा था मेंस में, क्या सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो जुलाई 2018 में आया था उपराज्यपाल और दिल्ली की चुनी सरकार के बीच राजनीतिक खींचतान को सुलझा सकता है, विश्लेषण कीजिए। जैसे दिल्ली में राजनीतिक खींचतान चलती रहती है उपराज्यपाल और दिल्ली की चुनी हुई सरकार में, तो उसके बारे में स्पष्ट करना था कि जो फैसला सुप्रीम कोर्ट ने दिया था वो इसको सुलझा सकता है। दूसरा क्वेश्चन 2022 में इससे पूछा गया, राज्यपाल द्वारा विधायी शक्तियों के प्रयोग के लिए आवश्यक शर्तों की चर्चा कीजिए। जो राज्यपाल द्वारा विधायी शक्तियां हैं उनका प्रयोग होता है, उसकी आवश्यक शर्तें क्या हैं उनकी चर्चा करो। राज्यपाल द्वारा अध्यादेशों को विधायिका के समक्ष रखे बिना विधायिका के समक्ष रखे बिना पुनः प्रख्यापित करने की वैधता पर चर्चा करो। तो इन दोनों को प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये सवाल आपको काफ़ी लिखने में हेल्प करेंगे और इस वाले editorial से इसमें आप कुछ पॉइंट्स को डाल सकते हैं। ठीक है, तो आज के लिए बस इतने रखेंगे। उम्मीद है आपको ये editorial पसंद आया होगा। बाकी अपनी जो राय है वो कमेंट सेक्शन में जाहिर कर देना। फिर मिलेंगे हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट आर्टिकल के साथ। तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।